नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल पर। मेरा नाम है Sohan आचार्य। आज हम बात करेंगे आंध्र सातवाहन वंश की। जैसा कि हमारा भारत का इतिहास चल रहा था, हमने मौर्य वंश और शुंग वंश और कण्व वंश और इनकी चर्चा हम कर चुके हैं और इनसे पहले मैंने हड़प्पा कालीन सभ्यता के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। और आज का हमारा टॉपिक है सातवाहन वंश, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक है सातवाहन वंश और आज हम बात करेंगे सातवाहन वंश के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सातवाहन वंश के संस्थापक के बारे में। तो मैं आपको बता देता हूँ, सातवाहन वंश का संस्थापक था, था जिसका नाम था सिमुक। सातवाहन वंश का संस्थापक था सिमुक। ये जानकारी हमें मत्स्य तथा वायु पुराण से मिलती है। कहाँ से मिलती है? मत्स्य एवं वायु पुराण से ये जानकारी मिलती है, ठीक है। कौन था? मत्स्य और वायु पुराण में ये जानकारी मिलती है। मत्स्य और वायु पुराण पुराण से जानकारी मिलती है। जो संस्थापक था आंध्र सातवाहन वंश का, वह था सिमुक। इन्हें दक्षिणाधिपति कहते थे। किन्हें? सातवाहन वंश के शासकों को, शासकों शासक थे ना, उन्हें दक्षिणाधिपति कहते हैं। सातवाहन वंश के शासकों को। और इनके क्षेत्र को दक्षिणा पंथ कहते हैं। और इनका क्षेत्र था उसे कहते हैं दक्षिणा पंथ। ये भी आपको ध्यान रखना है, दक्षिणाधिपति। और इन सातवाहन वंश के सभी शासकों को दक्षिणाधिपति कहते थे और उनका जो क्षेत्र था उसे कहते थे दक्षिणा पंथ। ये भी आपको ध्यान ध्यान रखना है। मत्स्य तथा वायु पुराण में इन्हें आंध्र जातीय तथा आंध्र भृत्य कहा गया है, ठीक है। उसमें सातवाहन वंश का उपयोग नहीं है, आंध्र जातीय, ठीक है। क्या कहा गया? आंध्र जातीय, आंध्र भृत्य कहा गया है। किसमें? तथा मत्स्य और वायु पुराण में इन्हें आंध्र जातीय, आंध्र भृत्य कहा गया है, ठीक है। तो मूल निवास इनका महाराष्ट्र का प्रतिष्ठान है। कहाँ का है मूल निवास? सातवाहनों का मूल निवास है महाराष्ट्र का प्रतिष्ठान। सातवाहन थे ना ये, सातवाहन जो, इनका मूल निवास है महाराष्ट्र का प्रतिष्ठान। ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, हम बात करेंगे इनके प्रथम शासक के बारे में। जो प्रथम सर्वश्रेष्ठ शासक था, प्रथम योग्य शासक जो था सातकर्णी प्रथम, ठीक है। प्रथम योग्य शासक था। दो अश्वमेध यज्ञ तथा एक राजसूय यज्ञ कराया। दो अश्वमेध यज्ञ कराए, किसने कराए? सातकर्णी प्रथम ने दो अश्वमेध यज्ञ कराए और एक राजसूय यज्ञ कराया, ठीक है। इसकी राजधानी थी प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठान। इसकी राजधानी थी प्रतिष्ठान जो महाराष्ट्र में है। मैंने आपको बताया कि इनका मूल निवास महाराष्ट्र प्रतिष्ठान में, तो इसकी राजधानी थी प्रतिष्ठान थी गोदावरी तट के किनारे। कहाँ पर है? गोदावरी तट के किनारे, ठीक है। गोदावरी तट के किनारे प्रतिष्ठान। और मर्दाई जो इसने करेंसी चलाई, जो मर्दाई थी इसके काल की जो हमें मिलती है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मालव शैली में रजत मुद्राएँ चलाई। इसने मालव शैली, जो मालवा की शैली है, उसमें मुद्राएँ चलाई रजत शैली। रजत मतलब रजत मालव शैली में रजत मुद्राएँ, चांदी की जो मुद्राएँ थे, रजत यानी चांदी चांदी की मुद्राएँ चलाई। किसने चलाई? सातकर्णी प्रथम ने। किसने? सातकर्णी प्रथम ने रजत मुद्राएँ चलाई और अपनी पत्नी का नाम उत्कीर्ण कराया। अपनी पत्नी का नाम उत्कीर्ण कराया। किस पर कराया? मुद्राओं पर, अपने सिक्कों पर अपनी पत्नी का नाम उत्कीर्ण कराया था। किसने कराया था? सातकर्णी प्रथम ने। ठीक है, और अब हम बात करेंगे इसके दूसरे शासक या दूसरे महत्वपूर्ण शासक। हम इन शासक, जो भी शासक महत्वपूर्ण है सातवाहन वंश में, उन्हीं शासकों की बात करेंगे। ठीक है, सातकर्णी प्रथम और उसके बाद था हाल। ठीक है, ये हाल भी बहुत महत्वपूर्ण शासक है, इससे भी कुछ प्रश्न बनते हैं, तो हाल की बात कर देते कर लेते हैं। शांतिपूर्ण शासक, हाल एक शांतिपूर्ण शासक था। ठीक है, कवि और कवियों एवं विद्वानों का आश्रयदाता। हाल कवि था और कवियों एवं विद्वानों का आश्रयदाता भी था। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, कवियों एवं विद्वानों का आश्रयदाता था। कौन था? हाल था। हाल ने, हाल देखो मैंने आपने बताया जैसा कि हाल एक कवि था, तो हाल ने कुछ रचनाएँ की है। ठीक है, हाल द्वारा रची गई, जैसे कि उसने एक रची थी गाथा सप्तशती, गाथा सप्तशती। ठीक है, गाथा सप्तशती की रचना की, जो एक प्रेम काव्य है। कौन सा काव्य? प्रेम काव्य है, जिसने किसने रचना की? हाल ने। तो ये प्रेम काव्य है और इसकी भाषा थी प्रकृत भाषा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, इसकी भाषा थी प्रकृत भाषा, ब्राह्मी लिपि। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, इसकी भाषा थी प्रकृत और ब्राह्मी लिपि थी। तो मैंने जैसा कि बताया कि ये कवियों और विद्वानों का आश्रयदाता था। कौन था? हाल। ठीक है, हम हाल की बात करें, कवियों और विद्वानों का आश्रयदाता था। तो इसके दरबारी दरबारी या दरबारी विद्वान कह लीजिए या कवि कह लीजिए, तो इसमें पहले थे बृहत कथा के रचयिता गुणाढ्य। बृहत कथा, बृहत कथा के रचयिता गुणाढ्य। ठीक है, और ये गुणाढ्य जो बृहत कथा थी उसकी भाषा थी पैशाची प्रकृत। ठीक है, पैशाची प्रकृत भाषा थी किसकी? इसकी बृहत कथा की। ओके, अब बात करते हैं कांत कान कातंत्र नामक संस्कृत व्याकरण के लेखक, कातंत्र, ठीक है, नामक संस्कृत व्याकरण के लेखक सर्ववर्मन, सर्ववर्मन, ये भी इनके दरबारी कवि थे या दरबारी विद्वान थे। किसके थे? आल के। ठीक है, जैसा कि दोस्तों हमने प्रथम सातकर्णी प्रथम की बात कर ली और हाल की बात कर ली, अब हम बात करेंगे गौतमी पुत्र सातकर्णी की। ठीक है, इस वंश का तेईसवां सबसे महान शासक था। ठीक है, इस वंश का तेईसवां शासक, ये आपको ध्यान रखना है। हम सातवाहन वंश के उन्हीं शासकों के बारे में हम मैं बताऊँगा आपको जो आपके लिए ज़रूरी है। ठीक है, तो इस वंश का तेईसवां शासक कौन था? गौतमी पुत्र सातकर्णी था और ये सबसे महान शासक था। ये भी आपको ध्यान रखना, सबसे महान या सबसे योग्य शासक ये था। प्रथम योग्य शासक था शासक था गौतमी क्या सातकर्णी प्रथम। और फिर आता है हाल, जो एक सहिष्णु या शांति प्रिय शासक था, हाल जो एक कवि था। और उसके बाद हम बात करते हैं गौतमी पुत्र सातकर्णी की, जिसका शासनकाल या समय था 106 ईसा पूर्व से 106 ईसा से, ईसा पूर्व नहीं 106 ईसा से 130 ईसा तक। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसने अपने आप को एकमात्र ब्राह्मण कहा है। गौतमी पुत्र सातकर्णी ने अपने आप को एकमात्र ब्राह्मण कहा है। वो अपने आप को एकमात्र ब्राह्मण मानता था। वो यह मानता था कि दुनिया में सबसे यदि कोई ब्राह्मण है या ब्राह्मण धर्म जो निभाता है अच्छे तरीके से, वह वह स्वयं है। ठीक है, तो अपने आप को एकमात्र ब्राह्मण मानता था। ठीक है, शंकु को हराया और क्षत्रियों का घमंड चूर किया। इसने शंकु को हराया और क्षत्रियों का घमंड चूर किया। इसकी जानकारी हमें नासिक शिलालेख से मिलती है। ठीक है, इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? नासिक शिलालेख से। ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब हम बात करती है एक, जैसे कि नासिक से एक मृत भांड है जिसका नाम है जोगल थम्बी। जोगल थम्बी मृत भांड है नासिक में। ठीक है, वहाँ से पता चलता है कि जहाँ वहाँ का शासक था नपान, नहपान, पता चलता है कि नहपान की भारी संख्या में चांदी के सिक्के मिले। किसके? नहपान की, जो कहाँ का शासक था? जोग, जोगल थम्बी का मिले है, जिस पर पुनः सातवाहन शासकों द्वारा ढलवाए जाने के चिन्ह है। पुनः पुनः सातवाहन सातवाहन शासकों द्वारा ढलाए जाने के चिन्ह है। तो इससे यह प्रतीत होता है कि पहले जोगथम्बी पर किसका शासन था? नहपान का शासक था। उसके बाद का किसका शासन हो गया? शास किसका हो गया? सातवाहनों का शासक हो गया। कैसे? क्योंकि उनके सिक्कों को पुनः ढलाया गया। जैसे कि मैंने बताया, पुनः सातवाहन शासकों द्वारा ढलाए जाने के चिन्ह है, जिसे प्रतीत होता है कि सातवाहन वंश यहाँ विजय हुए हुए विजय हुए होंगे। ठीक है, ये प्रतीत होता है। यह विजय गौतमी पुत्र सातकर्णी की मानी जाती है। माना जाता है कि जो नहपान था उस पर विजय किसकी थी? गौतमी पुत्र सातकर्णी की थी। ठीक है, और एक बात आपने नोटिस की होगी कि इनके मात्र मात्र नाम प्रधानता दी गई है, ठीक है। जैसे कि अपने नाम के आगे माता का नाम लगाते हैं, जैसे कि गौतमी पुत्र सातकर्णी, ठीक है, और इसका पुत्र होगा जिसका नाम है पुलमामी पुत्र सातकर्णी, ठीक है। जैसे कि ऐसे ऐसे कुछ नाम होंगे जो ने अपने नाम के आगे मात्र नाम की प्रधानता देते थे। सातवाहन वंश के ऐसे साथ ये पूछ लिया जाता है आपको कि कौन सा वंश अपने अपने नाम के आगे माता का नाम की, माता के नाम की प्रधानता देते थे, तो वह थे सातवाहन वंश के शासक, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जोग, जोगल थम्बी में इसके विजय के साक्ष्य मिले किसके, गौतमी पुत्र सातकर्णी के, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, आगे की बात कर लेते हैं हम। गौतमी पुत्र सातकर्णी ने वणकटक स्वामी की उपाधि धारण की, ठीक है। किसकी उपाधि धारण की? वणकटक स्वामी, ठीक है, उपाधि धारण की और वणकटक नगर स्थापना की, जो वर्तमान का नासिक है। वणकटक नगर जो वर्तमान का कौन सा है, नासिक है, उसकी स्थापना, उस शहर की स्थापना या नगर की स्थापना किसने की थी? गौतमी पुत्र सातकर्णी ने। यह आपको ध्यान रखना है, ओके। और इनकी अन्य उपाधियां, गौतमी पुत्र सातकर्णी की अन्य उपाधियां, ठीक है। राजा राज जो उपाधि इसने धारण की थी, किसने? गौतमी पुत्र सातकर्णी ने, उसमें एक है राजा राज और दूसरी है विद्या नरेश, ठीक है। विद्या नरेश की उपाधि उसकी भौगोलिक उपाधि है, जैसे कि उसका जो राज्य था वह विंध्याचल प्रदेश के आसपास था, इसलिए उसने उपाधि धारण की विद्या नरेश की, क्योंकि विंध्याचल जो पर्वत है और विंध्याचल जो क्षेत्र है उसके आसपास इसका शासन होने के कारण इसने विद्या नरेश की उपाधि धारण की। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। साम्राज्य विस्तार मैं आपको बता देता हूँ, इसका साम्राज्य विस्तार कहाँ था। उत्तर में मालवा, जो उत्तरी उत्तरी मध्य प्रदेश तक आप मान सकते हैं, मालवा तक या ग्वालियर, ठीक है। दक्षिण में कर्नाटक, कर्नाटक दक्षिण में कर्नाटक तक फैला हुआ था। उत्तर में मालवा, मालवा मतलब ग्वालियर से लगाकर कर्नाटक तक आप मान सकते हैं, मैंगलोर तक आप मान सकते हैं, मैंगलोर मैंगलोर से लगाकर ग्वालियर तक इसका शासन था। और नीचे तमिल तक इसका शासन नहीं था और उत्तर में इसका शासन नहीं था, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। ये गौतमीपुत्र सातकर्णी सातकर्णी का जो साम्राज्य विस्तार है उसके बारे में मैंने बताया, जैसे कि इसका उत्तर में मालवा तक और दक्षिण में कर्नाटक तक फैला हुआ था, ठीक है। आप मान सकते हैं ग्वालियर से लगाकर मैंगलोर तक इसका शासक था। ऐसा आपसे पूछेगा नहीं, लेकिन आपको उत्तर से मालवा तक और कर्नाटक तक फैला हुआ था दक्षिण में, यह आपको ध्यान रखना है, ओके। हम बात करते हैं गौतमी पुत्र सातकर्णी के शव को कृष्ण, बलराम और सकृष्ण का रूप स्वीकार किया है।
गौतमी पुत्र सातकर्णी अपने आप को स्व को कृष्ण, बलराम और सकृष्ण का रूप स्वीकार किया है, ठीक है। वो अपने आप को श्रेष्ठ मानता था, वो अपने आप को कृष्ण और बलराम और सकृष्ण का रूप या अवतार मानता था, ठीक है। अब हम बात करेंगे वशिष्ठी पुत्र पुलवामी की। सॉरी दोस्तों, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि जो गौतमी पुत्र सातकर्णी के पुत्र थे उनको पुलवामी पुत्र कह दिया था, लेकिन वो पुलवामी पुत्र नहीं थी, वो वशिष्ठी पुत्र थे। इसके लिए मैं क्षमा मांगता हूं आपसे। तो वशिष्ठी पुत्र पुलवामी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, वशिष्ठी पुत्र पुलवामी, ठीक है। मैंने उसे आपको पुलवामी पुत्र वशिष्ठी कह दिया था गलती से, लेकिन उसके लिए सॉरी, माफी मांगता हूँ, गलतियां हो जाती है, ठीक है। तो वशिष्ठी पुत्र पुलवामी जो गौतमी पुत्र सातकर्णी के पुत्र थे, ठीक है, गौतमी पुत्र सातकर्णी के पुत्र थे और इसका शासनकाल था 1030 ईसा पूर्व से लगाकर एक हजार तिरपन ईसा पूर्व से, सॉरी एक हजार तीस ईस्वी से लगाकर एक सौ चौपन ईस्वी तक इसका शासनकाल था। ये गौतमी पुत्र सातकर्णी के पुत्र थे, ठीक है। इनकी उपाधियां हम कुछ पढ़ लीजिए, इनकी उपाधियां बहुत जरूरी है और ज्यादातर पूछी जाती है। वशिष्ठ पुत्र पुलवामी की उपाधियां, ठीक है। यह आंध्र सम्राट, इनको आंध्र सम्राट भी कहा जाता है, ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है, आंध्र सम्राट भी कहा जाता है। किसे कहा जाता है? वशिष्ठ पुत्र पुलवामी को आंध्र सम्राट कहा जाता है। इन्हें दक्षिणा पंतेश्वर भी कहा जाता है, ठीक है, दक्षिणा पंतेश्वर भी कहा जाता है। पुराणों में इसका नाम पुलोमा मिलता है। क्या मिलता है? पुलोमा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आंध्र सम्राट इन्हें इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने आंध्र प्रदेश को विजय करने वाला प्रथम राजा थे, ठीक है। जो सातवाहन वंश के जो शासक थे उन्होंने उन्होंने उनमें से आंध्र आंध्रा को विजय करने वाले प्रथम शासक थे। आंध्र प्रदेश को विजय करने वाला प्रथम राजा था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, जिसे इनके लिए आंध्र सम्राट कहा गया है, ठीक है। राजधानी, इनकी राजधानी पेमन या प्रतिष्ठान औरंगाबाद गोदावरी नदी के तट पर है। जैसा कि हमने आ, प्रथम जो इनके राजा थे जिनका नाम था सातकर्णी प्रथम के बारे में हमने पढ़ा कि उनकी राजधानी भी कौन सी थी? प्रतिष्ठान थी, उन्होंने प्रतिष्ठान बनाई थी। लेकिन इनने इसने क्या किया, उसका नाम चेंज कर दिया, इसने राम नाम रख दिया पेमन। किसने? पुलवामी ने, ठीक है। यही कहाँ थी? गोदावरी नदी के तट पर, ठीक है। ज्यादा अंतर नहीं है, सिर्फ इसने नाम ही चेंज किया है, ठीक है। किसने किया? वशिष्ठ पुत्र पुलवामी ने, और इसने पेमन नाम की राजधानी बनाई, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। विवाह, देखो वशिष्ठ पुत्र पुलवामी का विवाह इनके पिता द्वारा गौतमी पुत्र सातकर्णी ने रुद्रदामन की पुत्री ये आपको ध्यान रखना है, रुद्र, रुद्रदामन की पुत्री से अपने अपने पिता द्वारा अपनी स्थिति सुरक्षित रखने के लिए की गई। देखो, गौतमी पुत्र सातकर्णी अपनी स्थिति को सुरक्षित रखना चाहता था, इसलिए उसने अपने पुत्र विशिष्ट पुत्र, विशिष्टि पुत्र पुलमावी का विवाह रुद्रदामन की पुत्री से कर दिया, जिससे उसके संबंधी या रिश्तेदार हो जाए, जिससे कोई युद्ध का खतरा उत्पन्न ना हो। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करेंगे, ठीक है, अब हम बात करेंगे इस वंश के अंतिम योग्य शासक के बारे में, जो जिससे प्रश्न पुटअप होती है। ठीक है, यज्ञश्री सातकर्णी सातवाहन वंश का अंतिम महत्वपूर्ण राजा है और शंकों द्वारा जीते गए भूभाग पर पुनः प्राप्त कर, प्राप्त किया। जैसा कि मैं बता रहा हूं कि आपको जो जरूरी जरूरी शासक हैं उनके बारे में बता रहा हूं। तो विशिष्ट पुत्र पुलमावी और यज्ञश्री सातकर्णी के बीच में बहुत से शासक हुए। ठीक है, तो उन्होंने क्या हुआ कि अपने राज्य को खो दिया था और उसे उसे शंकों ने जीत लिया था। ठीक है, तो यज्ञश्री सातकर्णी ने अपने राज्य को वापस प्राप्त किया, किससे? शंकों से। ठीक है, अपने राज्य को वापस प्राप्त किया यज्ञश्री सातकर्णी ने अपने भूभाग को वापस प्राप्त किया। ठीक है, अपने राज्य की जो सीमा थी, जो उसके राज्य से पहले उत्तर, पहले जो इसकी पीढ़ी में जो भी इसके वंशज थे, उन्होंने अपने राज्य को खो दिया था और शंकों ने उसे जीत लिया था। इसने वापस उनसे युद्ध कर कर वापस प्राप्त कर लिया। किसने किया? यज्ञश्री सातकर्णी ने। यह आपको ध्यान रखना है। यह व्यापार एवं जलाशय जल यात्रा, सॉरी, यह व्यापार एवं जल यात्रा का प्रेमी था। यज्ञश्री सातकर्णी व्यापार एवं जल यात्रा के प्रेमी था। इसके सिक्कों पर जहाज के चित्र बने हैं। ठीक है, इससे प्रतीत होता है कि यह व्यापार और जल यात्रा का प्रेमी था। अब हम सातवाहन वंश की जो महत्वपूर्ण अन्य तथ्य है उनके बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है, सातवाहन काल, सातवाहन काल का, सातवाहन काल का प्रमुख बंदरगाह या व्यापार का केंद्र था भड़ोच। ठीक है, सॉरी भड़ोच है, भड़ोच इनके व्यापार का सातवाहन काल का प्रमुख बंदरगाह था। ये पूछ लिया जाता है कि सातवाहन काल की, सातवाहन काल की प्रमुख बंदरगाह कौन सी थी, तो वो थी भड़ोच और व्यापार का केंद्र था भड़ोच था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, ध्यान रखना। ठीक है, चांदी एवं तांबे के सिक्के जिसे कृषापण, कृषापण कहते थे, चांदी एवं तांबे के सिक्कों को कृषापण कहते थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। सातवाहन काल में कहते थे कृषापण। ठीक है, इनका धर्म वैष्णव एवं शैव थे। ये वैष्णव और शैव के अनुयायी थे। सातवाहन वैष्णव एवं शैव के अनुयायी थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। राजाओं के नाम मात्र प्रधान प्रधान होते थे, ठीक है। राजाओं के नाम मात्र प्रधान होते थे, ठीक है। मैंने जैसे आगे आपको बता लिया, बता दिया था पहले कि इनके नाम के पहले इनके माता का नाम का उल्लेख होता है, तो इनके नाम माता प्रधान होते थे, ये जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो हमारा, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जय हिंद, जय भारत।